Hey friends, welcome back my channel. चलिए तो दोस्तों शुरू करते हैं 21 Days Theory का पार्ट नंबर फाइव। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सो, आगे हम देखते हैं फ्रेश होने के लिए जाता है एक्स, वो काफ़ी टाइम लगाता है तो वहाँ पर क्यू पहुँच जाता है, कहता है इतना टाइम क्यों लगा रहे हो। एक्स कहता है मैं अपने हेयर वॉश कर रहा था पर अपने एक हाथ से हेयर वॉश नहीं कर पा रहा। तो यहाँ पे हम देखते हैं क्यों मदद करने लग जाता है एक्स की उसके हेयर वॉश करने में। तो यहाँ पे एक्स कहता है अगर मेरा कोई पार्टनर होता और वो इस तरीके से मेरी मदद करता तो मुझे तो उससे बहुत ज़्यादा प्यार हो जाता। एक्स की ये बात सुन के क्यू यहाँ पे थोड़ा स्माइल करता है और कहता है ऐसी बातें करना बंद कर दो। यहाँ पे उसे कहता है एक्स की मेरा फेस भी वॉश कर दो। यहाँ पे वो उसका फेस वॉश करने लगता है, साथ में थोड़ी मस्ती भी करने लगता है जिससे वो दोनों ही पानी में भीग जाते हैं। उसके बाद हम देखते हैं यहाँ पर क्यू भी अपनी ड्रेस चेंज कर लेता है और एक्स की दी हुई एक टी शर्ट को पहन लेता है। तभी वहाँ पर एक्स आ जाता है तो क्यू उससे पूछने लगता है कि तुम अपने मॉम डैड के पास क्यों नहीं चले जाते, वहाँ पर वो लोग तुम्हारा अच्छे से ख्याल रखेंगे, तुम यहाँ पर बेकार में अकेले रहते हो। यहाँ पर उसे कहने लगता है एक्स अगर उन्हें कल के इंसिडेंट के बारे में पता चलेगा तो वो बहुत चिंता करेंगे, इसलिए मैं नहीं चाहता। अगर तुम्हें इतनी चिंता है कि मैं यहाँ पे अकेला रह रहा हूँ तो तुम आज रात मेरे पास क्यों नहीं आ जाते सोने के लिए। क्यू उससे कहता है ऐसी बातें मत करो, और उसके हाथ में दवाई लगाने लगता है और उसे पूछता है क्या सच में तुम्हारा यहाँ पे कोई क्लोज़ फ्रेंड नहीं है। तो यहाँ पर उसे कहता है एक्स एक्चुअली पहले मेरे फ्रेंड्स थे, लेकिन जब हम लोग अब्रॉड शिफ्ट हो गए और उसके बाद हम अब वापस आए तो अब मेरा यहाँ पे कोई फ्रेंड नहीं है, बट मैं सोच रहा हूँ कि कोई मेरा खास फ्रेंड बन जाए, फ्रेंड से भी कुछ ज़्यादा ही बन जाए। यहाँ पर एक्स कहने लगता है क्यू से कि तुम बैट के बारे में भूल मत जाना, तुम्हारे पास कम टाइम है, मुझे सोचना पड़ेगा, अगर तुम ये बैट हार गए तो मैं तुमसे कौन सा काम करवाऊँ और तुम मेरे उस काम को कर भी पाओगे या फिर नहीं। तो यहाँ पर उसे क्यों कहने लगता है ऐसा सोचना भी मत, ये बैट मैं ही जीतूंगा, मैं हारने वाला नहीं हूँ। और फिर देखते हैं उसके बाद कि कौन किसको ऑर्डर देगा। एक्स कहता है ठीक है। दूसरी तरफ हम देखते हैं गार्डन में फ्रैंक को ट्यूटर के साथ, जहाँ पर फ्रैंक पूछता है कि आज मुझे आप गार्डन में क्यों लाई है ट्यूशन क्लासेस देने के लिए। यहाँ पर उससे कहती है उसकी ट्यूटर कि तुम हमेशा बुक से रीड करते रहते हो, कुछ अलग भी करना चाहिए, आज यहाँ पे मैं तुम्हें पढ़ाऊँगी ताकि तुम्हें हर चीज़ अच्छे से याद रहे। यहाँ पे हम देखते हैं वो उनसे कुछ सवाल जवाब करती है, कुछ के जवाब यहाँ पे वो गलत देता है तो वो उसे पनिशमेंट के तौर पे ग्राउंड का एक राउंड मारने के लिए कहती है और कहती है आंसर को अच्छे से याद करो। यहाँ पे हम देखते हैं एक राउंड मारने लग जाता है फ्रैंक, साथ में फ्रैंक कहता है मुझे यहाँ पे क्लासेस भी अटेंड करनी है अपनी और अपने दोस्त की मदद भी करनी है। यहाँ पर हम देखते हैं फ्रैंक मैसेज करता है मोक के पास कि तुम्हें स्नैक्स कैसे लगे। मोक उसे क्यों समझकर thanks बोलती है। वहीं दूसरी तरफ हमें मोक को दिखाया जाता है जो कि अपना सूट कर रही होती है। डायरेक्टर उसकी तारीफ करता है, कहता है कुछ टाइम के लिए तुम ब्रेक ले लो। तो यहाँ पे हम देखते हैं टॉय उसके लिए ड्रिंक लेके आता है। मोक काफ़ी इम्प्रेस होती है और कहती है तुम मेरी फेवरेट ड्रिंक लाए हो।
वहीं देखते हैं हम एक्स के घर में क्यू को, जो वहाँ पे कुछ डिशेस को साफ़ कर रहा होता है। तो यहाँ पे एक्स उसे ऐसा करने से मना करता है। क्यू कहता है don't worry, मैं ये सब कुछ कर लूँगा, ये तो ज़्यादा नहीं है। जब मेरी मॉम कुछ बेक करती है तो बहुत सारी डिशेस को मुझे साफ़ करना पड़ता है। और फिर यहाँ पे उसे कहने लग जाता है क्यू कि अब मुझे घर वापस चलना चाहिए और तुम रेस्ट कर लो। एक्स उससे कहता है अभी तो रात भी नहीं हुई है, इतनी जल्दी मैं कैसे रेस्ट कर लूँ। क्यू उससे कहता है ठीक है तो जो तुम्हें करना है तुम वो कर लो, अब मुझे जाना चाहिए। साथ में क्यू उससे कहता है तुम मुझे मेरी शर्ट दे दो, मैं इसे चेंज कर लेता हूँ। तो यहाँ पे उससे कहता है एक्स डोंट वरी, तुम मेरी ये टी शर्ट पहन सकते हो, वैसे भी ये मेरी फेवरेट है। यहाँ पर हम देखते हैं उस टी शर्ट के ऊपर एक्स इक्वल टू क्यू लिखा रहता है। यहाँ पे फिर हम देखते हैं क्यू उसे बाय बोल के चला जाता है। घर वापस आने के बाद क्यू उस टी शर्ट को चेंज कर लेता है और काफ़ी ध्यान से उसे देख रहा होता है और काफ़ी हैप्पी हो रहा होता है। तभी उसकी मॉम आ जाती है तो यहाँ पे वो टी शर्ट को छुपा लेता है। वो अपनी मॉम से कहता है क्या हुआ मॉम? उसकी मॉम कहते हैं कुछ नहीं, काफ़ी दिन हो गए तुमसे अच्छे से बात नहीं कर पाई, तुम काफ़ी बिजी चल रहे थे। यहाँ पर क्यू कहने लगता है आप नॉर्मल तो है ना, कहीं आपकी तबीयत तो ख़राब नहीं है? यहाँ पर उसकी मॉम कहती है नहीं मेरी तबीयत ख़राब नहीं है, अगर तुम मुझे कुछ बताना चाहते हो या फिर कुछ शेयर करना चाहते हो तो तुम मुझसे कर सकते हो। यहाँ पर फिर उसकी मॉम पूछने लगती है एक्स के बारे में, क्या तुम एक्स से मिलने गए थे, उसकी चोट कैसी है? यहाँ पे मना कर देता है क्यू, कहता है नहीं मैंने सोचा है फ्रैंक और टॉय के साथ किसी दिन जाकर उससे मिलूंगा, क्या आपको कुछ काम है एक्स से? यहाँ पर उसकी मॉम कहती है नहीं नहीं, और उससे कहती है अगर तुम कभी कुछ नया ट्राई करो या फिर कुछ चूज़ करो तो एक बार सोच लेना कि तुम्हें पसंद क्या है और क्या नहीं पसंद है, और तुम मुझसे किसी भी बारे में कभी भी बात कर सकते हो, तुम अपनी हर बात को मुझसे शेयर कर सकते हो और अपनी हर पसंद के बारे में भी मुझे बता सकते हो और तुम्हारी हर पसंद मुझे एक्सेप्ट होगी। यहाँ पे कहने लगता है क्यू आप कैसी बातें कर रही है मॉम, मैं बहुत कंफ्यूज फील कर रहा हूँ, और भी कोई बात करनी है क्या आपको मुझसे, मुझे शावर लेना है। यहाँ पर उसकी मॉम कहती है नहीं नहीं मैं जा रही हूँ। यहाँ पे उसकी मॉम चली जाती है तो फिर से क्यू उसी टी शर्ट को देखने लगता है। उसकी मॉम फिर से आती है और कहती है याद रखना तुम मुझसे कुछ भी शेयर कर सकते हो। क्यू उनसे कहता है ओके मॉम, और फिर से वो टी शर्ट को देखने लग जाता है। उसके बाद हमें दिखाया जाता है डे फाइव, स्कूल में हम उन्हें देखते हैं जहाँ पर फ्रैंक अपने दोस्तों को कुछ वाटर बॉटल्स देता है। तो यहाँ पे टॉय कहता है आज तुम्हें अपनी ट्यूशन क्लासेस के लिए नहीं जाना है क्या? तो कहने लगता है यहाँ पे फ्रैंक एक्चुअली मेरी ट्यूटर आज मुझे यहीं पे क्लासेस देने वाली है क्योंकि उन्हें मोक से कुछ काम है। तभी हम देखते हैं यहाँ पे मोक आ जाती है, कहती है एक्चुअली मेरी कुछ अपॉइंटमेंट्स थी लेकिन वो कैंसिल हो गई, इसलिए मैं तुम लोगों से मिलने आ गई। यहाँ पे काफ़ी स्माइल कर रहा होता है टॉय मोक को देख के। मोक कहते हैं कि मुझे किसी को thanks बोलना है जो मुझे काफ़ी ज़्यादा स्नैक्स देता है और मेरा इतना ख्याल रखना है। मोक यहाँ पे thanks बोलने लगती है क्यू को कि तुमने मुझे इतने सारे स्नैक्स दिए, साथ में आज मॉर्निंग में गिफ्ट भी दिया था। यहाँ पे हम देखते हैं टॉय को, वो थोड़ा सैड हो जाता है।
क्योंकि वो सब कुछ तो टॉय ने दिया था मोक को। यहाँ पे कंफ्यूज होता है क्यों कि मैंने इसे मॉर्निंग में कौन सा गिफ्ट दिया था। तो यहाँ पे इशारा करके एक तरीके से बताने लगता है क्यू को टॉय कि अरे मॉर्निंग में दिया था ना तुमने एक गिफ्ट मोक को। तो यहाँ पे फिर कहने लग जाता है मोक से क्यू भी हाँ हाँ याद आ गया मुझे, तुम्हें पसंद आया ना वो? तो मोक कहते हैं हाँ मुझे वो काफ़ी पसंद आया। यहाँ पर फिर कहने लगती है मोक कि तुम्हारी मॉम की बेकरी है ना, तो तुम वहाँ से कोई स्वीट्स लेके आना, मैं उनका रिव्यू करूँगी। यहाँ पे कहने लगता है क्यों मेरे मॉम और अंकल तुम्हारे काफ़ी फ़ैन हैं, उन्हें इस बारे में पता चलेगा तो काफ़ी हैप्पी होंगे, बट वैसे तुम्हें कैसे पता चला मोक की मेरी मॉम की बेकरी है? यहाँ पे मोक कहते तुमने ही तो मुझे उस दिन मैसेज के दौरान बताया था। यहाँ पे कंफ्यूज होता है क्यों, तो यहाँ पे पीछे से संभाल लेते हैं फ्रैंक और टॉय कि हाँ हाँ तुमने इससे इंस्टाग्राम चैट पे बात की होगी तब बताया होगा। यहाँ पे फिर समझ में आ जाता है क्यू को भी कि फ्रैंक ने बात की होगी पक्का मोक से इंस्टाग्राम चैटिंग के दौरान। तो यहाँ पे वो भी फिर उनकी हाँ में हाँ मिलाने लगता है। तो यहाँ पे इस तरीके से वो लोग बात को संभाल लेते हैं। तभी हम देखते हैं मोक हैंड होल्ड कर लेती है क्यू का और उससे कहते हैं तुम लोग गेम की प्रैक्टिस कर रहे हो ना, तो मैं तुम लोगों को चीयर करती हूँ। यहाँ पे हम देखते हैं दूर से एक्स ये सब कुछ देख रहा होता है। यहाँ पे क्यू ये देख लेता है तो वो अपने हाथ को दूर कर लेता है। यहाँ पे हम देखते हैं एक्स के पास जाके बैठ जाती है फिर मोक भी, और उन लोगों को साथ में बैठे हुए देख रहे होते हैं क्यू और उसके दोस्त। उसके बाद दिखाया जाता है डे सिक्स, जहाँ पे हम देखते हैं एक्स लंच करने के लिए आता है क्यू के पास। साथ में हमें दिखाया जाता है क्यू के दोस्त उसे रोज़ देके भेज देते हैं मोक के सामने। इसी के साथ हमें दिखाया जाता है डे सेवन, जहाँ पे मोक बात करती है टॉय से। साथ में डे एट, जहाँ पे फ्रैंक को ट्यूशन दे रही होती है उसकी ट्यूशन टीचर। फिर हम देखते हैं एक्स और क्यू को घर वापस आते हुए, जहाँ पर कहने लगता है एक्स से क्यू कि तुम मुझे इसलिए फॉलो करे ना ताकि मेरे घर जाके डिनर कर सको। यहाँ पे उससे एक्स कहता है नहीं, बस मैं तो तुम्हें तुम्हारे घर तक ड्रॉप करने जा रहा था ताकि तुम्हारा रास्ते में कोई एक्सीडेंट वगैरह ना हो जाए। यहाँ पे उससे कहने लगता है क्यू अच्छा तुम आज फिर अपने घर वापस नहीं जाने वाले ना, तो ऐसा करो मेरे घर आके तुम फ्री खाना खा सकते हो और जल्दी से मुझे फॉलो करो। अपना बैग दे के चला जाता है यहाँ पर क्यू एक्स को। उसके बाद हम देखते हैं वो लोग घर के फ्रंट गेट तक पहुँच जाते हैं, जहाँ पर एक्स क्यू को बैग रिटर्न करता है और उसे अंदर जाने के लिए बोलता है। यहाँ पर क्यू कहता है तुम यहाँ तक आ ही गए हो तो मेरे साथ अंदर चल सकते हो, लेकिन मना कर देता है एक्स। क्यू कहता है क्यों नहीं जाना चाहते तुम? यहाँ पे कहता है उससे एक्स कि आज नहीं कभी फिर आऊँगा मैं, लेकिन तभी यहाँ पे कहने लगता है उससे क्यू लेकिन क्या बताओ मुझे। यहाँ पर जो एक्स होता है वो क्यू के क्लोज आके कहता है कल तुम्हें खुद पता चल जाएगा और उसे बाय बोल के चला जाता है। यहाँ पे क्यू कहने लगता है आखिरकार इसे क्या हो गया है, ऐसे क्यों बिहेव कर रहा है ये। उसके बाद हमें डे नाइन दिखाया जाता है उस स्कूल में, जहाँ पे हम देखते हैं क्यू को प्रिंसिपल अपने पास बुलाते हैं। यहाँ पे क्योंकि फ्रेंड उसे इशारा करते हैं आज तो तुम काम से गए। यहाँ पे हम देखते हैं एक्स भी वहीं पे होता है।
यहाँ पर प्रिंसिपल कहने लगते हैं क्यू से कि तुम्हें तो पता ही है कि एक्स सेलेक्ट हो गया यूथ प्रोग्राम के लिए, तो मैं चाहता हूँ तुम इसकी मदद करो। क्यू कहता है लेकिन मैं क्यों? तो यहाँ पे प्रिंसिपल कहते हैं एक्स ने तुम्हारी जान बचाई थी उस दिन कार एक्सीडेंट से, तुम्हें इसकी मदद करनी चाहिए और वैसे भी इससे तुम हमारे स्कूल को प्रमोट कर पाओगे, काफ़ी हेल्प हो जाएगी। बहुत कुछ बोलते हैं यहाँ पे उससे वो। तो यहाँ पे एक्स की हेल्प करने के लिए तैयार हो जाता है क्यू। यहाँ पे हम देखते हैं प्रिंसिपल भी ना इशारा करते हैं एक्स को कि तुम्हारा काम मैंने कर दिया है। प्रिंसिपल के वहाँ से जाने के बाद क्यू एक्स से कहता है ये सब कुछ तुम्हारा ही आइडिया था ना। यहाँ पे एक्स कहता है नेक्स्ट वीक तुम तैयार रहना और वहाँ से चला जाता है। उसके बाद क्यू कहता है अगर तुम्हें मेरी हेल्प चाहिए थी तो डायरेक्ट मांग सकते थे, इसमें तुम्हें प्रिंसिपल को इन्वॉल्व करने की क्या ज़रूरत थी।